तो चलिए एक छोटी सी स्टोरी आपके साथ डिस्कस करते हैं। हाँ, मुझे पता है आपने थंबनेल देखा कि server एडमिनिस्ट्रेटर कैसे बनते हैं और ये वीडियो पूरा उसी पर डिपेंड है, लेकिन एक छोटी सी स्टोरी मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ, शायद कहीं पे आपको मोटिवेट करे और आप समझें कि कैसे हमें किसी भी चीज़ को या सक्सेस को पाने के लिए या इन्वायरमेंट समझने के लिए क्या करना होता है। एक छोटा बच्चा जब भी पैदा होता है तो उसको आप जैसे इन्वायरमेंट में रख दो वैसे ही वो सीखना स्टार्ट कर देता है, वैसे ही बोलना, बातें करना, है ना, उसी स्किल को वो डेवलप करता है अपने अंदर। जानवरों के बीच रख दो उसी तरीके से बिहेवियर करेगा, उसको ब्रिटिश में रख दो, ब्रिटेन में रख दो, ब्रिटिश इंग्लिश बहुत अच्छे से बोलेगा। उसको कहीं से उसका कोर्स करने की ज़रूरत नहीं है, लोगों के बीच रह के वो सीख जाता है, है ना। उसको अमेरिका में रख दो, अमेरिकन बोलेगा, आप उसको जापान में रख दो, जापानीज़ जो भी लैंग्वेज होती है वो बोलेगा। यानी कि जिस इन्वायरमेंट में वो रहता है वैसे ही वो अपने आ, स्किल को डेवलप करता है, सारी चीज़ें। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि अगर आप अपने स्किल को डेवलप करना चाहते हैं या एक सक्सेसफुल IT engineer बनना चाहते हैं तो आपको क्या लगता है कि आप जिस इन्वायरमेंट में अभी हो क्या वहाँ पे कुछ सीखने को मिल रहा है? ये मैटर करता है, बहुत बड़ा ये मैटर है कि हम किसी की सक्सेस को देख लेते हैं कि भाई वो तो server का कोर्स करके एक लाख रुपए का पैकेज पा गया, वो तो CCNA का कोर्स करके दो लाख रुपए का पैकेज पा गया। लेकिन पैकेज और उसका ये मत देखो कि वो बस CCNA कर लिया मिल गया, नहीं, उसने कहीं ना कहीं हार्ड वर्क किया होगा, छोटी से छोटी चीज़ों को समझा होगा, है ना, बेस बिल्कुल अच्छे से तैयार किया होगा, फिर एडवांस कोर्सेज के बारे में उसने अपनी स्किल को डेवलप किया होगा, तब जाकर कहीं वो आगे बढ़ा है, लाखों का पैकेज वो रिसीव किया है। हम जब भी IT field में जाते हैं फ्रेशर लेवल पे तो बहुत प्रॉब्लम्स होती हैं, हम इंटरव्यू क्रैक नहीं कर पाते या हम कॉन्सेप्ट समझ नहीं पाते कि हमें IT industry में कौन सी प्रोफाइल लेनी चाहिए, कौन सी जॉब हमारे लिए सुटेबल्स है। बहुत सारे डाउट्स हमें होते हैं। इवन then जो लोग वर्किंग प्रोफेशनल हैं और एक बेसिक सैलरी के साथ जॉब कर रहे हैं, पाँच हज़ार, सात हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार किसी भी कंपनी में, और साथ दो साल से तीन साल से लगे पड़े हैं, ना कोई प्रमोशन है ना कोई ग्रोथ है, तो कहीं ना कहीं उस कंपनी की गलती नहीं है। मैं किसी का भी यहाँ पे फॉल्ट नहीं कह रहा। प्रॉब्लम कहाँ पे है कि आपको प्रॉपर पाथ नहीं पता या आपको गाइड नहीं है कि कैसे हमें इस फील्ड में आगे बढ़ना है। एक साल, दो साल, तीन साल किसी भी फील्ड में देने के बाद आप बहुत अच्छी वहाँ पे एक स्किल डेवलप कर सकते हैं, बहुत अच्छा एक एक्सपीरियंस गेन कर सकते हैं, और एक्सपीरियंस सब कुछ को मैटर करता है। रियली मैं यहाँ पे बताऊँ कि जब भी मैं अपना करियर स्टार्ट कर रहा था ना 2011-10 में, और जब प्लान कर रहा था तो ये लग रहा था कि भाई अभी किधर से जाएं, कौन सा कोर्स करें, ये सब चीज़ें बहुत मैटर करता है। फिर प्रॉपर अगर कहीं पाथ मिल जाता है, और मुझे आ, मैं अपने आप को बड़ा लकी समझूंगा कि आ, कुछ चीज़ें मुझे बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करी, कुछ ऐसे सर्कल जोन मुझे मिल गया जहाँ से मुझे ये लगा कि हाँ ये बहुत अच्छी चीज़ है। और कुछ इंडस्ट्रीज़ वगैरह के लोग मिले जहाँ पे 10 साल 15 साल से काम कर रहे थे, उनके साथ पहली बार काम करने का मौका मिला, तो मुझे लगा कि हाँ ये लोग इतना बढ़ सकते हैं तो हम इससे बेटर कुछ कर सकते हैं। और लिटरली मैंने थ्री मंथ सिक्स मंथ के अंदर उनसे बहुत अच्छा करने की कोशिश किया और कहीं ना कहीं मैंने किया भी। तो मैं आज इतने सालों के बाद में ये बोल सकता हूँ कि मैं बहुत सारे सब्जेक्ट में काफ़ी अच्छे से आप लोगों को ट्रेनिंग, आप लोगों को सिखा सकता हूँ या किसी भी कंपनी में सपोर्ट दे सकता हूँ। मुझे मुझे अपने ऊपर इतना कॉन्फिडेंस है, ये कॉन्फिडेंस मैं अपने आप को बोलूँगा, ये ओवर कॉन्फिडेंस नहीं है, बट हाँ इतना है। और यही चीज़ आपको अपने अंदर बिल्ड करना है। अगर जिस दिन आपको प्रॉपर गाइड मिल गया और आपने इतना सोच लिया कि मुझे अगर सर्वर इंजीनियर बनना है तो मैं सर्वर इंजीनियर को आ, मतलब बनने के लिए, सर्वर इंजीनियर के टास्क को हैंडल करने के लिए मैं वो सारी स्किल सीखूंगा जो भी हमें सीखना चाहिए। और वो स्किल सीखने के लिए प्रॉपर आपको मेंटोर चाहिए होता है, प्रॉपर ट्रेनर चाहिए होता है, एजुकेटर चाहिए होता है। वो अगर मिल जाता है एंड then फिर आप थोड़ा अमाउंट अपने ऊपर खर्चा करते हो तो एक बेस्ट एक्सपीरियंस आपको मिलता है। तो लिटरली बस आ, मैं यहाँ पे स्टोरी को यहीं पे एंड करूँगा। आपको आइडिया लग गया होगा कि इन्वेस्ट जो भी आप इधर उधर खाने पीने में, फालतू की चीज़ों में, फ्रेंड सर्कल, मूवी वगैरह में करते हो, वही अमाउंट आप फाइव टू सिक्स मंथ में कलेक्ट करके कहीं पे दो चार हज़ार रुपये देकर बहुत अच्छी सी ट्रेनिंग ले सकते हो। हालांकि बहुत ज़्यादा चार्जेज इंडस्ट्री में या ट्रेनिंग सेंटर से सब चीज़ें लेते हैं, बट मैं आपको सेवेंटी टू एटी परसेंट का डिस्काउंट प्रोवाइड करता हूँ सारे कोर्सेज के साथ। अभी लाइनेक्स का कोर्स है, मैं ये नहीं कह रहा कि हमेशा यही रहेगा, बट 199 रुपीज़ में लाइनेक्स की एक पूरी बुक मैं पढ़ा रहा हूँ। ओके, तो अभी वो दो तीन दिन एडमिशन स्टार्ट है, आप चाहें तो लाइनेक्स के लिए भी व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। 199 यार सोचो कि आपका रिचार्ज भी इससे ज़्यादा होता है ना, और आप एक मॉल में जाते हो मूवी देखने ये सब चीज़ें, तो वहाँ पे भी तीन सौ चार सौ रुपये पे करना पड़ता है। आई थिंक ये बहुत कम अमाउंट है, आप लाइनेक्स को समझ सकते हैं। लाइनेक्स को समझने के बाद साइबर सिक्योरिटी, एथिकल हैकिंग में अपना करियर बना सकते हैं, है ना। बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आपको मिलती हैं। तो चलो फिलहाल ये रही इधर उधर की बातें। आई थिंक यहाँ पे फाइव मिनट का मैंने आपका टाइम वेस्ट किया होगा, बट अगर लगा अच्छा है तो डेफिनेटली कमेंट करके बता देना। अब बात करते हैं यहाँ पे कि अगर आप एक सर्वर एडमिनिस्ट्रेटर बनना चाहते हो, एक सर्वर इंजीनियर बनना चाहते हो, तो आपको क्या करना चाहिए। सर्वर इंजीनियर के लिए या सर्वर एडमिनिस्ट्रेटर पर काम करने के लिए मैंने फ्रेशर स्टूडेंट से लेकर एक्सपीरियंस पर्सन के लिए एक कोर्स बनाया है MCSA का। मैंने नहीं बनाया, ऑलरेडी है, और इसमें मैंने कुछ बहुत अच्छे कंटेंट ऐड किया हुआ है। लगभग मैं 25 मॉड्यूल के आसपास मैंने ऐड किया हुआ है, जिसमें different different roles and responsibilities पर लाइव प्रैक्टिकल्स के साथ मैं सारी चीज़ें आप लोगों को सिखाऊंगा।
कोर्स मार्केट फीस के अकॉर्डिंग आप देखेंगे तो 70 से 80% कम प्राइस में आपको मिलने वाला है। आई थिंक ये फ़ी अगर इतना डिस्काउंट के साथ मिल जाए तो डेफिनेटली इन्वेस्ट करना चाहिए आपको। मैं अपनी वेबसाइट पे आपको लेकर चलता हूँ और यहाँ पे दिखाऊँ कि हूँ और यहाँ पे दिखाता हूँ कि मैं क्या-क्या चीज़ें ऐड किया हूँ। एग्जैक्टली देखो, live session में इससे भी advance query questions interactive session होता है, बट यहाँ पे भी आप देख सकते हो। वेबसाइट हमारा sikholive डॉट कॉम और यहाँ पे कोर्सेस में आप आ जाएंगे। आप CCNA करना चाहते हैं या सर्वर जो भी करना चाहते हैं आप यहाँ से सेलेक्ट करें। अभी मैं पूरा डेडिकेट कर रहा हूँ video MCSA server administrator के लिए, तो माइक्रोसॉफ्ट विंडोज सर्वर आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं, यहाँ पे देखेंगे। और मैं यहाँ पे एक्सप्लेन कर देता हूँ एग्जैक्टली कि ये फ़ी पर मत जाओ, ये 5000 फ़ी नहीं है, इससे भी कम है। ये बस मैंने ऐसे ही ऐड किया ताकि कोई भी इनरोल ना यहाँ पे कर ले जब तक मेरा उससे प्रॉपर कम्युनिकेशन ना हो जाए। तो यहाँ पे मैंने एक डेमो वीडियो भी अपलोड किया हुआ है लाइव बैच का, आप देख सकते हो कैसे क्या है और इसको प्ले करके देख सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं इसका लिंक डाल दूंगा, डायरेक्टली ओपन करके देख सकते हैं। ओके, यहाँ पे लगभग में आप देखेंगे तो आपको क्या-क्या इन्फॉर्मेशन मिल रही है, क्या-क्या लर्न करने वाले हैं, बहुत सारी इन्फॉर्मेशंस यहाँ पे मैंने ऐड किया हुआ है, आप सब कुछ पढ़ सकते हैं। इवन देन 23 मॉड्यूल्स के अंदर आप कंप्लीट सर्वर पे काम करना सीख जाएंगे। आपको अगर बिल्कुल फ्रेशर हो, आपको नेटवर्किंग नहीं आता, ओएस के बारे में नहीं आइडिया, तो सर्वर कैसे ऑपरेट करोगे? बट डोंट वरी, इस कोर्स को ज्वाइन करने के बाद आप सर्वर का कोर्स तो करेंगे ही करेंगे, नेटवर्किंग भी पढ़ने को मिल जाएगा और ऑपरेटिंग सिस्टम की पूरी जानकारी आपको मिलेगी, कैसे इस्तेमाल करना है, कैसे यूज़ करना है, वो भी आईटी इंडस्ट्री के अकॉर्डिंग। ऐसा नहीं कि गाना प्ले कर दिया वो आप सर्वर ओएस चलाना समझ गए, नहीं नहीं, ऐसा नहीं होता है। उसके लिए एक अलग स्किल होनी चाहिए जो कि मैं पूरा आपको गाइड करूंगा। ओके, प्लस आप यहाँ पे देख सकते हैं इसके अंदर ऑपरेटिंग सिस्टम से रिलेटेड पूरा आपको बताया गया है, सर्वर का लैब कैसे सेटअप करना है, ए टू जेड सर्वर के कमांड बेस पर कैसे काम किया जाता है, है ना, सी एल आई बेस पर कैसे काम होता है, ये सब कुछ यहाँ पे बताया गया है। कोर और जी यू आई में क्या डिफरेंसेस हैं, नेटवर्किंग मैंने पूरा आप लोगों को पढ़ाया है, रिकॉर्डेड वीडियो का भी एडिशनल एक्सेस मिलेगा, आप ज्वाइन करने के बाद चाहें तो आगे कंटिन्यू कर सकते हैं अपना रिकॉर्डेड वीडियो के साथ। जो भी प्रैक्टिस है, जो भी आपको डाउट होता है तो बार बार यहाँ पे देख सकते हैं। बाकी live session में आप क्वेरी क्वेश्चंस भी करते हुए अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे ईथरनेट के बारे में पूरी टेक्नोलॉजी दिया गया है, ADDS के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन है, वर्क ग्रुप डोमेन क्या होता है, active directory user configuration, hyper V virtualization के बारे में, स्टोरेज का कंप्लीट यहाँ पे पार्ट आपको मिलता है, बहुत सारी चीज़ें, रैड वगैरह का लाइव कॉन्फ़िगरेशन है। और ऐसे अगर मैं एक एक टॉपिक एक्सप्लेन करूंगा, एक एक इंडेक्स के अंदर मैंने क्या क्या रखा है, तो बहुत लंबा वीडियो जाएगा, तो बस मैं एक इंडेक्स आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। डब्ल्यू सू सर्वर क्या है, स्टोरेज एंड शेयरिंग प्रोसेस क्या होता है, ऑफलाइन शेयरिंग कैसे किया जाता है, डीएनएस कंप्लीट सर्वर मिलता है आपको लाइव डेमोन्स्ट्रेशन के साथ, DHCP server, deployment server, print server, है ना, WDS server, GPO की policy, software deployment, application deployment, आपके अपडेट्स को डिप्लॉय कैसे किया जाता है, प्लस एडिशनल परमिशंस कैसे अप्लाई होती है, ओयू पर परमिशन, यूजर्स पर परमिशन, ग्रुप पर परमिशन, ये सब कुछ एक इंडस्ट्री के अंदर काम किया जाता है। ओके, और ये पूरा का पूरा हम लोग लैब डिजाइन करते हैं जिसके अंदर आप लाइफ टाइम अपने कंप्यूटर सिस्टम पे लैब क्रिएट कर सकते हो। इसका कहीं पे भी कोई एक रुपए का चार्ज नहीं देना होता है और बहुत आसानी से आप सारी चीज़ें कर सकते हैं। रिमोट डेस्कटॉप, आरडी वेब जैसी सर्विस को भी हम लोग यहाँ पे कॉन्फ़िगर मैनेज करने वाले हैं। विंडोज सर्वर बैकअप यहाँ पे आपको मिल जाता है, बिट लॉकर, आईआईएस की सर्विस भी मैं पढ़ाता हूँ, active directory certificate, FSM role, VPNs। इसके अलावा अगर मैं दिखाऊँ तो टोटल मॉड्यूल्स मैंने बहुत सारा रखा हुआ, हर एक मॉड्यूल का एक अलग सेशंस है और मैं यहाँ पे आ, दिखाऊं तो लास्ट मॉड्यूल तक आप बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे सीखने समझने को पा जाएंगे। हर मॉड्यूल को मैंने एक एडवांस लेवल पर डिज़ाइन किया हुआ है, हर मॉड्यूल्स में अच्छे से अच्छे कंटेंट मैंने रखा है। एडिशनल अगर आप कुछ आ, और भी ऐड करवाना चाहते हैं तो ड्यूरिंग सेशन मैं ज़रूर उसको कवर करने की कोशिश करता हूँ। लाइव इंटरेक्टिव सेशन होता है, सेवेंटी टू सेवेंटी परसेंट का डिस्काउंट है। बहुत सारे ऐसे कोर्सेज जिसमें सेवेंटी, एटी, नाइन्टी परसेंट तक का डिस्काउंट है। WhatsApp नंबर है, उस पर जाकर आप इनरोल करने के लिए इंक्वायरी कर सकते हैं। WhatsApp पे अपना जाएं, डिटेल्स फॉरवर्ड करें, आपका नाम क्या है ये सब, आप हाय हेलो लिखेंगे, ऑटोमेटिक एक मैसेज आपको मिलेगा जिसके थ्रू आप आगे कंटिन्यू कर सकते हैं कन्वर्सेशन। और आप WhatsApp बस करें, कॉल सपोर्ट प्लीज़, कॉल पर सपोर्ट हम लोग नहीं प्रोवाइड कर सकते क्योंकि इतनी कॉल वगैरह रिसीव करना और इन सब चीज़ों के लिए मैं नहीं चाहता। जब भी फ्री होगा कोई तो आपको ज़रूर प्रॉपर आंसर मिलेगा। आपको कौन सा कोर्स करना है WhatsApp पे ड्रॉप कर दो, डिटेल्स फॉरवर्ड कर दो आपकी, और डेफिनेटली आपको उसके अकॉर्डिंग बेस्ट कोर्स सजेस्ट किया जाएगा। सर्वर में एडमिशन लेना है, इसी पंद्रह तारीख तक लास्ट डेट है, सेवेंटी परसेंट का डिस्काउंट चल रहा है। आप फोर्टीन्थ सितंबर से पहले इनरोलमेंट कर लें ताकि आप अच्छा से अच्छा ट्रेनिंग ले पाएँ, अच्छा इन्वेस्टमेंट कर पाएँ अपने ऊपर और लाइफ टाइम अर्निंग करें। एक बार इन्वेस्ट करने के बाद आपका करियर, आपका फ्यूचर लाइफ टाइम इस चीज़ को यूज़ करेगा, लाइफ टाइम इन सारी स्किल्स पर आप अर्निंग कर पाएंगे। ओके, तो ये मत सोचो कि आज मुझे पाँच सौ रुपये, हज़ार रुपये, दो हज़ार रुपये, तीन हज़ार रुपये ऐसे कुछ पे करना पड़ रहा है। आप ये सोचो कि इतना पे करने के बाद आप लाइफ टाइम इस स्किल पे काम करने वाले हो, अर्निंग करने वाले हो और आपका एक बेटर फ्यूचर क्रिएट होता है यहाँ पे। ओके, तो डेफिनेटली, और ड्यूरिंग सेशन जॉब प्लेसमेंट को लेकर बहुत प्रॉब्लम होती है लोगों को। मैं फ्रेशर हूँ सर, मुझे जॉब कैसे मिलेगी? आप जॉब प्लेसमेंट प्रोवाइड करेंगे। मैं ये कहता हूं आज के समय पर जॉब प्लेसमेंट के लिए किसी से बोलना ही नहीं है, किसी से एक बार भी नहीं बोलना है जॉब कैसे होती है। मैं गाइड करूंगा प्लेसमेंट कैसे ले सकते हैं आप अपना घर से बैठे, आप अपने कंप्यूटर सिस्टम से, अपने मोबाइल से आप जॉब के लिए अप्लाई कैसे कर सकते हैं। कहीं पे भी किसी भी तरीके का किसी को पे करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, तो आपको वो भी असिस्टेंस मिलेगा कि कैसे जॉब अप्लाई किया जाता है, सीवी कैसे क्रिएट होता है, ये सब कुछ लास्ट मॉड्यूल में आप लोगों को बताया जाता है और आप अपना अच्छा करियर स्टार्ट कर सकते हैं। किन कितने रोल कितने लोग इंटरेस्टेड हो, सॉरी कितने लोग इंटरेस्टेड हो कमेंट कर लो अभी, और WhatsApp नंबर पे जाओ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पूरी डिटेल्स है, वहाँ से डायरेक्ट क्लिक करके WhatsApp चैट ओपन कर सकते हैं और ज्वाइन कर सकते हैं। ओके, तो आप इंटरेस्टेड हो, आप कितने लोग इंटरेस्टेड हो ज़रूर आप कमेंट करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करके रखेंगे, टेक्निकल बहुत सारी वीडियोस आती रहती हैं। एक चीज़ मैं हमेशा आपको बोलूँगा कि नोटिफिकेशन आई बेल आइकन जो होता है ना उसको ज़रूर प्रेस करके रखो, अदरवाइज़ आपको कोई नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा मैं कौन सी वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, क्या सिखा रहा हूँ, व्हाट एवर। ओके, तो bell icon is most important. Okay, ये भी ज़रूर आप प्रेस करके रखें। प्लस ये वीडियो दूसरों तक पहुँचाएँ जिनको ज़रूरत है, उनकी हेल्प होगी, मुझे भी मोटिवेशन मिलेगा। आप लोग साथ हैं तो मैं बहुत सारे ऐसे टेक्निकल कंटेंट आप लोगों के लिए बनाता रहूँगा और दो तीन नए कोर्सेस आप लोगों के लिए आ रहे हैं जो कि काफ़ी डिमांडिंग था, लाइक प्रोग्रामिंग से रिलेटेड कुछ है, कुछ डेवलपमेंट से रिलेटेड है, तो वो भी मैं लेकर आ रहा हूँ। तो बस इस वीडियो में इतना ही। WhatsApp पे इंक्वायरी कर सकते हो, तो अभी जाकर इनरोल कर लो। ये जो ऑफर है ये ओनली फोर्टीन फिफ्टीन सितंबर तक होने वाला है, तो डेफिनेटली उससे पहले जितना जल्दी, क्योंकि मैं मैक्सिमम ऐसा नहीं है कि जितने लोग इनरोल कर लें कर लें, नहीं, मैं एक लिमिटेड सीट रखता हूँ जिसमें आसानी से स्टूडेंट फ्रेशर है तो भी क्वेरी क्वेश्चंस करके अपना जो भी ये कोर्सेज कर सकता है, आसानी से अपना प्रॉब्लम सोल्यूशन ले सकता है, बात करके सारी चीज़ें। ऐसा नहीं कि पूरी भीड़ में इकट्ठा कर दूँ जिसमें लोग बातें ना कर पाएँ, लोग क्वेरी क्वेश्चंस ना कर पाएँ। ओके, हेजिटेशन नहीं होता, मैं खुद पूछता रहता हूँ सब कुछ क्लियर है नहीं है सारी चीज़ें। तो बस इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.